नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे कटहल की मसालेदार सब्जी, जिसे अगर आपने एक बार बना लिया तो बार-बार इसी तरीके से बनाना पसंद करोगे।
तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, कटहल की सब्जी बनाने के लिए मैं डेढ़ किलो कटहल मार्केट से लाई थी। आधे की ही हम सब्जी बनाएंगे। और देखिए, आधा मैं छिलवा कर ही लाई थी। तो कटहल छिलने के लिए आपको चक्कू में लगा लेना है या तो सरसों का तेल या फिर नींबू भी लगा सकते हैं। नींबू लगाने से आपका जो नाइफ है ना वो तेज़ भी हो जाता है। मार्केट में भी ज़्यादातर नींबू का रस लगाते हुए मैंने देखा है। तो ये देखिए, नींबू मैंने लगा लिया। आपको जो भी अच्छा लगे आप यूज़ कर सकते हैं। अब कटहल को आप काट लीजिए, जैसे भी पीसीज आपको करने हैं ना वैसे आप कर लीजिएगा। आपको लगे कि चक्कू में चिपचिपाहट हो रही है या तेज़ नहीं है तो फिर से आप इसमें लेमन जूस लगा लीजिएगा। और ये देखिए, कटहल के जो बीच वाला हार्ड पार्ट होता है ना वो हम निकाल देंगे। थोड़ा-थोड़ा हमने रख लिया है। अगर हम पूरा ही इसे निकाल देंगे तो फिर क्या होगा, कटहल की जो फांके हैं ना अलग-अलग हो जाएगी। तो थोड़ा-थोड़ा आप रहने दीजिए, बाकी निकाल लीजिए। और कई बार कटहल जो है ना ताज़ा होता है, उसमें से बहुत ज़्यादा दूध निकलता है, तो उसे बंद करने के लिए तुरंत आप उसके ऊपर नींबू का रस लगा देंगे तो जो दूध है बहना बंद हो जाता है। तो ये देखिए, तकरीबन 700 ग्राम मैंने यहाँ कटहल काट लिया है। और कटहल के बीच में जो बीज होते हैं ना, ये देखिए, वो कई बार सख्त होते हैं, उनके पीछे छिलका मोटा होता है तो खाने में वो अच्छा नहीं लगता। तो छिलका मोटा है तो छिलका आप बीज में से अलग कर लीजिए, लेकिन हमारे वाले कटहल में सॉफ्ट इसमें बीज हैं तो मैं नहीं निकाल रही हूँ। अब आपको क्या करना है कि कटहल को धोना है नमक और हल्दी के पानी में। क्यों? क्योंकि मार्केट से हम छिलवा कर लाते हैं ना तो फिर क्या है, अनहाइजीनिक हो जाता है। और इसका जो कलर है थोड़ा सा साफ हो जाए तो उसके लिए आप इसमें नींबू का रस या फिर थोड़ा सा सिरका डाल लीजिए, जिससे क्या है कि आपका जो कटहल है एकदम ताज़ा हो जाएगा। और अगर आप ताज़ा ही काट रहे हैं तो आपको ये स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। तीन चार मिनट इसे पानी में रहने दीजिए, उसके बाद पानी में से अलग कर लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ मैंने आधा कप लिया है सरसों का तेल। यूँ कह लीजिए कि तीन बड़े चम्मच हैं ये। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें आप कटहल को फ्राई कीजिए। ये देखिए, कटहल को पहले ही मैंने स्टेनर में रख लिया है, जिससे पानी जो है वो निकल जाए। तो दोस्तों, सरसों के तेल में इसे आप फ्राई कीजिएगा, जिससे कि बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब देखिए, क्योंकि हमने इसमें तेल कम डाला है, कटहल ज़्यादा है, तो इसे हमें फ्राई भी करना है, पकाना भी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि थोड़ा सा लेना है ताज़ा पानी। ताज़े पानी के अंदर अब आप डाल लीजिए आधा छोटा चम्मच नमक का और आधा छोटा चम्मच ही हल्दी के पाउडर का। और पानी को अच्छे से घोल लीजिए। अच्छी तरह घोलने के बाद इस पानी को आप डाल लीजिए कटहल के अंदर, जिससे क्या होगा, कटहल जो है अच्छे से पक जाएगा। लेकिन ढक लीजिएगा क्योंकि छींटे आपके ऊपर आ सकते हैं। बस जब आपको लगे छींटे बंद हो गए तब ढक्कन खोलिए और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिएगा। बढ़िया सा जब इसमें कलर आ जाएगा तब इसे आप निकाल लीजिए। ये देखिए इस तरह का कलर जब आ जाए तो इसे निकाल लेंगे। और इसमें देख सकते हैं आप तेल भी काफ़ी रह गया है, ज़्यादा तेल इसमें यूज़ नहीं हुआ है। ये कमाल हुआ जो हमने इसमें पानी डाला। अब कटहल को मैंने एक बड़े बाउल में डाल लिया है। तो कटहल जब फ्राई करने के बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब इसके ऊपर आप दो से तीन बड़े चम्मच ताज़े दही के डाल लीजिएगा। दही को पहले फेंट लेना है और इसमें डाल देना है लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। काश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर मैंने यूज़ किया है जिससे अच्छा कलर आएगा। बस कटहल को मैरिनेट कर लीजिए और इसे थोड़ी देर इसी तरह से रहने दीजिएगा। जितनी देर में आपकी दूसरी प्रेपरेशन होगी ये मैरिनेट हो जाएगा। इस तरह से जब हम कटहल बनाते हैं ना, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी कीजिएगा। अब तड़के के लिए आपको लेना है एक कटा हुआ टमाटर, तीन बड़े प्याज जिसे कि रफली मैंने काट लिया है, एक बड़ा चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, साथ में दो पीस मैंने लिए हैं लहसुन के। लहसुन के बाहर वाले जो छिलके हैं ना, देखिए इस तरह से आप निकाल लीजिए, बाकी इसे हम साबुत ही यूज करेंगे। अब तड़का लगाने के लिए आपको थोड़े से खड़े मसाले लेने हैं, जैसे कि साबुत धनिया, जीरा, एक बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, तेज पत्ता और दालचीनी। सारे मसाले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे हुए मिल जाएंगे, तो प्लीज़ चेक कीजिएगा। मसालों को मैंने भून लिया। जब मसाले भून जाए तब इसमें डाल लीजिए कटा हुआ प्याज और हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक भुनिए जब तक कि ब्राउन कलर इसमें ना आ जाए। तो डार्क ब्राउन कलर जब प्याज का होगा तो ग्रेवी अच्छी बनेगी। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा प्याज इसमें रहने देंगे, बाकी का प्याज निकाल कर इसे ठंडा करना है, उसके बाद इसे ग्राइंड करना है, ठीक है, जिससे कि ग्रेवी बहुत ज़बरदस्त बनेगी। अब बचे हुए प्याज के अंदर मैंने डाल दी थोड़ी सी लहसुन की कलियां, साथ में जो साबुत लहसुन लिया था वो भी आप डाल लीजिए और हल्का सा इसको रोस्ट कर लीजिए। अब इसमें डाल दीजिए अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। अगर आपने अदरक, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट इकट्ठा रखा है तो वो भी डाल सकते हैं। फिर लहसुन की कलियों को स्किप कीजिएगा। अब देखिए हल्का सा भूनने के बाद इसमें मैंने टमाटर डाल दिए, साथ में डाल दी इसमें हरे धनिया की डंठल। पत्तियां आप बाद में यूज़ कर लीजिएगा। और ये देखिए थोड़ी सी डाल लीजिए कसूरी मेथी, अच्छे से मिक्स कीजिए। साथ में इसमें डाल देना है एक पिंच हींग का। मीडियम लो फ्लेम पर इसे हम भूनेंगे। साथ में डालेंगे आधा चम्मच नमक का या टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल लीजिए और आधा चम्मच काश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर। मसालों को मिक्स करते रहिएगा। साथ में आधा चम्मच गरम मसाला और आधा बड़ा चम्मच आपको इसमें डालना है धनिया पाउडर का, क्योंकि तेल इसमें कम है तो इसलिए थोड़ा सा आप पानी डालकर मसालों को पका लीजिएगा, नहीं तो फिर एक्स्ट्रा तेल डाल लीजिएगा। लेकिन ज़रूरत नहीं है, कटहल को हमने फ्राई भी किया है तो उसमें भी तेल लगा है, तो इसलिए आप थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और मसाले को मिक्स करते रहिए और पका लीजिए। ढककर पका लेंगे जिससे थोड़ी जल्दी हो जाएगी। और ये देखिए मसालों में बहुत अच्छा कलर आ गया है और जो लहसुन की कलियां थी ना वो पक चुकी है, तो इन्हें आपको थोड़ा प्रेस करना पड़ेगा जिससे इसका पेस्ट बन जाए। तो अब इसमें डालेंगे जो हमने ब्राउन प्याज रखा था ना फ्राई करके, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया था, तो इसमें आप वो डाल दीजिए। इस तरह से जब आप इसमें ग्रेवी बनाएंगे तो ग्रेवी का जो टेक्सचर है ना बहुत बढ़िया आता है। अब इसमें एक चम्मच डाल रही हूँ मीट मसाला। दोस्तों घबराइएगा मत, मीट मसाला जो है ना वो ज़रूरी नहीं कि मीट में ही पड़ेगा, ये मसाले ही होते हैं, इससे वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन की कोई दिक्कत नहीं है। मसालों का जो कॉम्बिनेशन है उस हिसाब से किया होता है। फिर भी आप चाहें तो किचन किंग मसाला यूज कर सकते हैं, वो भी यूज़ नहीं करना है तो जो हमने मसाले डाले ना उनकी थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा लीजिएगा। अब थोड़ा सा इसमें पानी डाल लीजिए और इस जार में मैंने प्याज ग्राइंड किया था तो उसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया। अब अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अभी भी हमारी ग्रेवी तैयार नहीं हुई है। अभी हम इसे थोड़ी देर ढक कर पकाएंगे जब तक कि तेल रिलीज़ ना कर दे। ये देखिए तेल ग्रेवी ने छोड़ दिया ना, अच्छी तरह से मसाले हमारे भुने हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ब्राउन कलर हमारे मसाले में आया है। तो 10 से 15 मिनट आप मसाले को भूनने को दीजिएगा। अब इसमें डाल लीजिए जो हमने कटहल मैरिनेशन के लिए रखा था, तो मैरिनेट किया हुआ कटहल इसमें डालकर एक मिनट के लिए इसे आप रोस्ट कर लीजिए और एक मिनट के बाद इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल लीजिए। अभी इसे हम अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे, उसके बाद इसमें हम ग्रेवी वाला पानी डालेंगे। तो थोड़ा सा पानी डालकर इसे आप पकाइए। और ये देखिए जो तेज पत्ता था वो मैं निकाल रही हूँ क्योंकि इसका फ्लेवर इसमें आ चुका है। अब लास्ट में आप इसमें उतना पानी डालिए जितनी की आपको ग्रेवी चाहिए, लेकिन पानी तभी डालिएगा जब मसाले और जो कटहल है अच्छे से मिक्स हो जाए, ठीक है। अब ये देखिए इतनी ही ग्रेवी मुझे चाहिए क्योंकि ज़्यादा तरी वाला कटहल मैं नहीं बना रही हूँ। और अभी ये सूखेगा भी, तो ढक कर इसे आप पाँच मिनट के लिए पकाइए। पाँच मिनट के बाद इसको आप चेक कर लीजिएगा, ऐसा ना हो मसाला आपका नीचे लग जाए। और देखिए तरी का ग्रेवी का भी आपको पता चल जाएगा। अब कटहल हमारा अच्छे से पक चुका है। अब ये देखिए चेक कर कर आपको दिखा देती हूँ। लेकिन क्या है ना कि हमारा जो कटहल है वो बढ़िया से मसालेदार, मसाले में लोटपोट नहीं हुआ है। तो अभी मैं इसे थोड़ा सा और पकाऊंगी, पाँच मिनट के लिए इसे हम और पका लेते हैं। मीडियम हाई फ्लेम पर मैं इसे पका रही हूँ। तो ये देखिए सारा तेल हमारी ग्रेवी ने रिलीज़ कर दिया है और जो सब्जी है बढ़िया से हमारी तैयार है। अभी जब इसे हम दो मिनट का रेस्ट देंगे ना, तो ये देखिए थोड़ी सूखी सूखी लग रही है ना, लेकिन बढ़िया मसालेदार कटहल हमारा तैयार हुआ है। आप भी रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मेरा वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं ये भी लिखना ना भूलें, जिससे कि मैं आपका धन्यवाद कर सकूं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।